Hello Jharkhand, welcome to Learners Garage Education. आज के इस क्लास का टॉपिक है हिंदी भाषा ज्ञान और यह पार्ट नंबर 56 रहेगा। सारे पार्ट्स आप लोग रिवाइज कर रहे हैं, अच्छी बात है। आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभप्रद सिद्ध होगा सारे क्लास। पेपर वन में 60 क्वेश्चन बनेगा सीजीएल वालों के लिए और SI और एक्सआई के लिए भी लेक्चर काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होगा। उससे पहले क्वेश्चन का आप लोग आंसर बताइए। तुलसीदास जी के माता का क्या नाम था? त्रिशला, हुलसी, महामाया या फिर आनंदी देवी। इस तरह से भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा, जाते हैं। अभी JSSC का लैब असिस्टेंट का एग्जाम हुआ था, उसमें क्वेश्चन आया था, किस तरह से क्वेश्चन आया था वो भी डिस्कस करूंगा। पीडीएफ और क्विज के लिए टेलीग्राम का रुख जरूर कर लें। बाकी वीडियो को एक लाइक जरूर दे दें। फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब और शेयर भी जरूर करें। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की ओर। प्रारंभ में कौन सा बताना है कि उप, प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? प्र, प है, प्र है, प्रा है या प्रार है? आंसर इसका प्र होगा। अगर देखिएगा तो इसमें प्र उपसर्ग लगा हुआ है और प्र के बाद आरंभ लगा हुआ है, तो प्र प्लस आरंभ मिलकर जाके प्रारंभ बन गया। तो प्र यहाँ पे उपसर्ग के जैसा यह कार्य कर रहा है। ओके, तो देख लीजिएगा आंसर इसका बी हो गया। प्रारंभ में प्र उपसर्ग है, तो उपसर्ग पढ़ते से भी क्वेश्चन आते हैं। सुगम का विलोम क्या होगा? गम है, कुगम है, कठिन है या दुर्गम है? तो सुगम का ना दुर्गम होता है, दुर्गम होता है। सुगम होता है जहाँ पे जाना आसान हो। इसको ना कभी कभी देखिएगा अनेक शब्दों के बदला एक शब्द में भी जो है से पूछा जाता है। सुगम मतलब जहाँ जाना आसान हो उसको सुगम बोला जाता है, और जहाँ जाना कठिन हो उसको दुर्गम बोला जाता है। ओके, तो आंसर इसका सही हो जाएगा डी ही। वह लंबे चौड़े भवन के पास रहता है। रेखांकित शब्द क्या है? संज्ञा विशेषण, सर्वनाम या फिर क्रिया विशेषण। भवन क्या है पहले बताइए। तो भवन जो है से आपका जातिवाचक संज्ञा यानी कि कॉमन नाउन है। तो उसके पहले क्या था? उसके पहले विशेषण आता है। तो यह इसके बारे में, भवन के बारे में बात कर रहा है कि भवन कैसा है, तो लंबा चौड़ा भवन है। तो यह एक विशेषण का उदाहरण है, ध्यान रखिएगा। भवन पूछता तो आप लोग संज्ञा लगाकर चले आते, और वह पूछता तो सर्वनाम आंसर हो जाता। इनमें से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? तत्सम तद्भव से भी क्वेश्चन आते हैं। चंद्र है, क्षेत्र है, आंख है या फिर पौत्र है। तो तत्सम और तद्भव दो शब्द होता है। तो तत्सम और तद्भव में क्या होता है कि जो शब्द बोल सकते हैं कि संस्कृत भाषा से लिया गया है, ज्यों का त्यों लिख दिया गया है, उसको तत्सम बोला जाता है। लेकिन उसमें अगर थोड़ा सा परिवर्तन कर दिया जाता है तब उसको जैसे तद्भव बोला जाता है। तो सारा का सारा शब्द यहाँ पे तत्सम था। ये जो आंख है वह तत्सम नहीं हुआ, तद्भव हुआ। इसका तद्भव तत्सम शब्द तत्सम शब्द होता है अक्षी। ओके ना, नहीं पूछा था। अक्षी मतलब आंख होता है, तो अक्षी शब्द एक तत्सम है, इसका तद्भव आंख है। तो आपसे पूछा था तत्सम कौन नहीं है, तो आंख तत्सम नहीं है, यह तद्भव है। मेंशन क्या हुआ है? जी हाँ, यहाँ पे देख लीजिएगा। कुछ तत्सम है, चंद्र का चांद होता है, क्षेत्र का खेत होता है ना, थोड़ा अलग है, क्षेत्र का खेत होता है, पौत्र का पोता होता है और अक्षी का आंख होता है। इसको देख लीजिएगा। तो बाकी सारे तत्सम थे और तो आंसर आपको मिल चुका है। ये क्षेत्र याद रखिएगा, क्षेत्र जो है से एक तत्सम है, उसका तद्भव खेत होता है, थोड़ा सा अलग है।
कौन सा शब्द विदेशी मूल का शब्द नहीं है? चाबुक, तोप, कैंची या फिर लोटा। तो लोटा शब्द जो है से विदेशी मूल का नहीं है, यह एक देशज शब्द है। इनमें से कौन सा शब्द तद्भव है? यानी कि बाकी शब्द जो है तत्सम, एक शब्द इसमें तद्भव है तो वह है आम। तो आम जो है एक तद्भव है, इसका तत्सम शब्द आम्र होता है। तत्सम देख लीजिएगा यहाँ पे इक्षु मतलब ईख होता है ना, इक्षु ईख होता है, एक होता है, कच्छप मतलब कछुआ होता है, कुष्ठ मतलब कोढ़ होता है, रोग होता है, आम्र मतलब आम होता है। तो आंसर आपका सी मिल चुका है, यह एक तद्भव शब्द है, तत्सम इसका हो जाएगा आम्र। बाकी कुछ और भी देख लीजिएगा, अश्रु का आंसू होता है, काष्ठ का काठ होता है, लकड़ी बोल सकते हैं, गंधर्व का गधा होता है, अस्थि का हड्डी होता है, कर्ण का कान होता है, पुत्र का पुत होता है, पुत्र का पुत होता है। तो यानी कि पुत्र जो है से तत्सम है, तद्भव इसका पुत है। ओके, तो इसमें ये पॉइंट कंफ्यूजन वाला है। दूसरा है कुछ और देख लीजिए, किंचित मतलब कुछ होता है, किंचित। स्थल मतलब जमीन होता है, स्नेह मतलब प्यार होता है, स्कंद मतलब कंधा होता है, श्यामलाल श्यामल मतलब सांवला होता है, घृत मतलब घी होता है, चैत्र मतलब चैत होता है। अभी श्यामलाल याद आ गया था नहीं। चैत्र का देख लीजिएगा, तो चैत्र जो है आ, ये तत्सम है, तद्भव उसका चैत होता है, ठीक है, जब सब लोग सरहुल मनाते हैं। इनमें से कौन सा शब्द विदेशी है? काका, तमाशा, कपास या फिर जूता। तो इसमें जो देख रहे हैं तमाशा शब्द जो है से एक विदेशी शब्द है, बाकी सारे शब्द यहाँ पे देशज हैं। ओके, तो बाकी देशज है देख लीजिएगा। कुछ और भी देशज शब्द आपको बताते हैं, जैसे आ, काका तो हो गया, कपास हो गया, जूता हो गया, और देखिए लोटा बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बड़ा क्वेश्चन आया है, कटोरा है, डोंगा है, डोंगा हो या डोंगी, उसके बाद डिबिया है, अब उसके बाद लिखो भोंपू लिखा हुआ है, डाब लिखा हुआ है, चमटा लिखा हुआ है, कपास लिखा हुआ है। तो आपको आंसर मिल चुका है। आंसर इसका भी है, ये एक विदेशज शब्द है। जो विदेशी भाषा से आए होते हैं उन्हें विदेशी शब्द कहते हैं, और जिनके जिन शब्दों के उत्पत्ति के बारे में पता नहीं होता है उसे देशज शब्द कहा जाता है। ओके, उपसर्ग के आधार पर कौन सा संधि विच्छेद सही है? तो इसका आंसर प्रशिक्षण हो जाएगा। प्रशिक्षण में प्र उपसर्ग लगा हुआ है ना, शुरू में प्रारंभ में भी आपको बताया था, जो प्रारंभ में बताया था कि प्र प्लस आरंभ होता है, उस तरह से प्रारंभ बन गया, उसी तरह से प्र जो शिक्षण मिलकर ही प्रशिक्षण बना है। तो इसमें प्र प्लस शिक्षण है से इस तरह से उपसर्ग के आधार पर संधि विच्छेद सही इसका प्र होगा, प्र उसमें उपसर्ग लगा हुआ है। इत्यादि का संधि विच्छेद क्या होगा? इसका होता है इति जोड़ आदि ना, इति जोड़ आदि देख लीजिएगा, बहुत तो कंफ्यूजिंग है, आदि लिखा हुआ है नहीं होगा, सी इसका आंसर हो जाएगा, इति जोड़ आदि। इत्यादि में यन संधि है ना, इसमें यन संधि होता है। संधि के टोटल तीन प्रकार होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तो इसमें स्वर संधि का एक प्रकार है, ध्यान रखिएगा यन संधि, इसमें स्वर संधि के भी पांच प्रकार होते हैं। वन वन युग्म का क्या नाम है? ये मैंने बोला जा रहा है कि जो वन वन लिखा हुआ है इस युग्म को क्या बोलते हैं, तो इसको ना पुनरुक्त युग्म बोला जाता है। और पुनरुक्त, पुनरुक्त जो युग्म होता है यह किसे कहते हैं, आइए थोड़ा सा इसको देख लीजिएगा, नया तरह का चीज लग रहा होगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा।
देख लीजिएगा, बोला जाता है कि पुनरुक्त युग्म जब कोई शब्द एक ही साथ दो बार अथवा तीन बार प्रयुक्त होता है तो उसे पुनरुक्त शब्द कहा जाता है। जैसे देश देश, बड़े बड़े, तो इस तरह से आता है। तो एक ही शब्द जो है से अगर दो बार या दो से अधिक बार रिपीट होता है तो उसको पुनरुक्त युग्म कहा जाता है। ओके, बाकी यहाँ पे देख लीजिएगा विलोम युग्म किसको कहा जाता है, वे शब्द जो कि अपोजिट और मीनिंग देंगे, जैसे कि आज और कल हो गया। सार्थक निरर्थक होता है, जैसे कि एक शब्द सार्थक है दूसरा का कोई अर्थ नहीं है, जैसे बोलता है ना करे पानी वानी दो यार, तो यही है। तो कमल मकल लिखा हुआ है, उसका पर्याय युग्म है, यानी कि जो शब्द समान अर्थ पर देते हैं, यानी कि यहाँ देख लीजिएगा सूर्य या दिवाकर, तो इस तरह से शब्द समझ लीजिएगा। ग्यारह राह राह खर्च का सही समासिक विग्रह क्या होगा? तो राह खर्च का होगा राह के लिए खर्च ना, जो रास्ता में आप लोग खर्च करते हैं, रास्ता के लिए खर्च के लिए जो है से आप लोग शब्द यूज करते हैं राह खर्च। इसमें ना तत्पुरुष समास है, और तत्पुरुष समास में अगर अंदर तक जाए तो के लिए किसका होता है विभक्ति चिन्ह, तो ये होता है संप्रदान के लिए होता है ना, तो इसमें संप्रदान तत्पुरुष का उदाहरण है, इसको देख लीजिएगा। तो तत्पुरुष समास इसमें था। समास के भी छह भेद होते हैं। क्वेश्चन ट्वेल्व है, यह लड़की बहुत बहादुर है। ये ना कॉमन चीज हो गया कि लड़की सुंदर है, नहीं <laughs> सॉरी फॉर दैट। तो यह लड़की बहुत बहादुर है, वाक्य में विशेषण का कौन सा प्रकार है? संख्यावाचक है, परिमाणवाचक है, सर्वनामिक है या फिर गुणवाचक है? तो देखिए अगर कोई विशेषण किसी सर्वनाम से बनता है तो उसको सर्वनामिक सर्वनामिक विशेषण कहा जाता है। तो यह लड़की जो है से यह और से बना हुआ था, तो यह इस यहाँ पे सर्वनामिक विशेषण का यह उदाहरण है। ओके ना, तो इसको देख लीजिएगा। तो यहाँ पे सर्वनामिक विशेषण है, यह देखिएगा यह लड़की बहुत बहादुर है, लड़की और यह यह मिलकर बना था, सर्वनामिक विशेषण यहाँ पे है। पानी निरंतर बह रहा है, वाक्य में किस क्रिया विशेषण का उदाहरण है? तो निरंतर किस तरह का वाक्य है, वो शब्द है, देख लीजिएगा। जैसे शब्द आता है ना निरंतर है, तत्काल है, अभी है, तो हमेशा, तब, जब, यदा कदा सब आता है। तो वहां पे काल के बारे में लोग बात करता है, तो कालवाचक यहाँ पे क्रिया विशेषण हो जाएगा। ओके, तो इसको देख लीजिएगा। सरस्वती सम्मान पाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो इसका आंसर है हरिवंश राय बच्चन। तो हरिवंश राय बच्चन जी को पहला सरस्वती सम्मान मिला था। देख लीजिएगा, इसको के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा शुरू किया गया था, यानी कि कृष्ण कुमार बिरला नाम था उनका, तो उन्हीं के द्वारा जो ऐसे बोल सकते हैं फाउंडेशन के द्वारा शुरू किया गया था। पहले हरिवंश राय बच्चन जी को, यानी कि अमिताभ बच्चन के पिताश्री को मिला था, जो कि मधुशाला भी लिखे हैं, बहुत फेमस इनका कृति है मधुशाला। ओके, हरिवंश राय बच्चन। तो देखिए यही क्वेश्चन था जो JSSC के लैब असिस्टेंट में पूछा गया था, तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ओके, ये JSSC का ऑफिशियल पेपर से क्वेश्चन उठाया गया था।
एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है कि टोटल जो है से ऑप्शन यही था या नहीं था, बट एक क्वेश्चन तो आया हुआ था और भी पेपर अगर आएगा तो डिस्कस किया जाएगा क्वेश्चन को। तो हरिवंश राय बच्चन इसका आंसर हो गया। 1991 में के के बिरला फाउंडेशन द्वारा इसको शुरू किया गया था और बिहारी पुरस्कार भी इसी फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। सरस्वती सम्मान के बारे में था। माता का अंचल पाठ के लेखक जो है से कौन है? तो माता का अंचल जो है वह लिखे थे शिवपूजन सहाय। याद होगा क्लास टेन से है, टेन से है। यह बहुत ही फेमस जो है से एक बन बोलते हैं कि पाठ है, तो इसीलिए आपसे पूछ भी दिया जा सकता है कि माता का अंचल के लेखक कौन है। अभी मधु कांकरिया थी ना, अभी न्यूज में थी 2021 में उनको बिहारी सम्मान मिला था। और दिनकर तो आपको पता होगा, दिनकर का उर्वशी बहुत फेमस है। और प्रसाद, अगर नाम से पता चल जाना चाहिए, दिनकर बोल दिया तो रामधारी सिंह दिनकर आपका हो गया, और अगर प्रसाद बोल दिया तो जयशंकर प्रसाद आपको समझ लेना है। इनका जो है से कामायनी ना, कामायनी के लिए काफ़ी फेमस है प्रसाद, और दिनकर उर्वशी के लिए काफ़ी फेमस है। तुलसीदास की माता का क्या नाम था? यही क्वेश्चन था, तो क्वेश्चन का आंसर आपको पता चल गया होगा, बहुत फेमस है, हुलसी नाम था उनकी माता का। ओके, तो याद रखिएगा। त्रिशला किसका माता का नाम था? तो त्रिशला जो है महावीर की माता का नाम था। महामाया गौतम बुद्ध की माता का नाम था। आनंदी देवी मुंशी प्रेमचंद जी के माता का नाम है। ओके, इसको याद रखिएगा, सारा यहाँ मेंशन किया हुआ है, उसको देख लीजिएगा। बाकी जैन धर्म से तो हो ही गया, आ, नहीं बौद्ध धर्म से हो गया था। जैन का ही कुछ बता देते हैं, जैसे कि पहले तो तीर्थकर जो थे वे थे आपके ऋषभनाथ। तो ऋषभनाथ की माता का नाम था जयंती ना, याद रखिएगा इनकी माता का नाम जयंती था। और जो जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर है जो कि पारसनाथ है, आपको बहुत फेमस है, क्यों? क्योंकि झारखंड से बिलोंग करते हैं तेईसवें तीर्थकर, तो उनकी माता का नाम वामा था। तो याद रख सकते हैं पारसनाथ की माता का नाम वामा था, वामा देवी, शॉर्ट में आप लोग वामा बोलते हैं, ठीक है। आंसर इसका बी हो गया। तो यही छोटा सा क्लास था हिंदी का, कैसा लगा फीडबैक जरूर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। वंदे भारतम, जय हिंद।